कि 2024 में कप वो जो केले का पत्ता लपेट करके अवई लाला उई लाला करते हुए घूमे कि इनका ये तथाकथित पागल जूताखोर लतखोर के मंत्री कह रहे हैं कि यहाँ तो भीड़े नहीं, कुर्सियाँ कुर्सी दिखाई दे रही है, तो कुर्सियाँ को भाषण दे रहे हैं, कुर्सी निर्जीव सुन रही है। अब इनके पास कोई मुद्दा नहीं है। आखिरी में ये मुद्दा लाएँगे मंदिर मस्जिद और हिंदू मुसलमान भारत पाकिस्तान, इसके अलावा इनके पास कोई मुद्दा नहीं। हमको मंदिर और मस्जिद से कुछ लेना देना नहीं है और अडानी अंबानी का विकास नहीं चाहिए, आम जनता का विकास चाहिए। हमारे बेरोजगार नौजवानों को रोजगार मिले, अग्निवीर नहीं बनना है किसी को। अच्छा, पकौड़े तलना रोजगार है? आप एमबीबीएस करके एम टेक करके पकौड़े तलेंगी, जूता पॉलिश करेंगी। उनके पिताजी चाय बेचते थे, क्या पूरा हिंदुस्तान चाय बेचे तो खरीदने वाला भी तो कोई चाहिए। बीजेपी के पास कोई मुद्दा नहीं है, मुद्दा विहीन हो गई है। अब इनको जो है मणिपुर नहीं दिखाई दे रहा है, सीधे इजराइल देख रहे हैं।
नमस्कार, मैं नूरजहाँ और हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं CONGRESS पार्टी के समर्थक। तो उन्हीं से हम 2024 को लेके हम बात करेंगे कि जिस तरीके से जो पाँच राज्यों के चुनाव भी हैं वो भी नज़दीक आ गए हैं, उसकी भी घोषणा कर दी गई है और 2024 के चुनाव भी नज़दीक आ चुके हैं, तो उसी को लेके हम बातचीत करेंगे। क्या कहेंगे सर, जिस तरीके से चुनाव भी नज़दीक आ गए हैं तो किसको देख रहे हैं?
देखिए, इंडिया गठबंधन की जो सबसे बड़ी पार्टी है अखिल भारतीय CONGRESS पार्टी, पाँचों राज्यों में बेधड़क होकर के चुनाव जीत रही है। चूंकि बीजेपी के पास कोई मुद्दा नहीं है, मुद्दा विहीन हो गई है। यहाँ तक कि इनके पास प्रत्याशी नहीं है, ये अपने सांसद और मंत्रियों को उतार रहे हैं। इससे साफ दिखाई दे रहा है कि बीजेपी बैकफुट पे है। अब इनको जो है मणिपुर नहीं दिखाई दे रहा है, सीधे इजराइल देख रहे हैं। तो इनके पास मुद्दा नहीं है, इनकी जनसभाओं में पब्लिक जा नहीं रही है। लोग कह रहे हैं, आ इनके मंत्री कह रहे हैं कि यहाँ तो भीड़े नहीं, कुर्सियाँ कुर्सी दिखाई दे रही है, तो कुर्सियाँ को भाषण दे रहे हैं, कुर्सी निर्जीव सुन रही है। तो आप साफ जाहिर हो गया है कि ये पांच स्टेट तो जाएगा और इंडिया गठबंधन की ही सरकार लोकसभा में देश में बनेगी। अब पंडित राहुल गांधी इस देश के प्राइम मिनिस्टर ऑफ INDIA होंगे।
लेकिन जिस तरीके से आप बोल रहे हैं कि राहुल गांधी ही प्रधानमंत्री बनेंगे, लेकिन वही दूसरी तरफ जो भाजपा है वो बोल रही है ना कि पूर्ण बहुमत से हम आएंगे, आप चाहे कुछ भी कर लीजिए।
ईवीएम सेट करेंगे, चुनाव आयोग को सेट करेंगे। इजराइल को इसीलिए तारीफ कर रहे हैं, इजराइल का सहयोग इसीलिए कर रहे हैं कि क्या पेगासस के तरह से ईवीएम मशीन भी हैक करवाएंगे। देखिए, देश की जनता पीड़ित है, परेशान है, किसान परेशान है।
जवान परेशान है, नौजवान परेशान है, सभी लोग जो है पीड़ित हैं और किसान परेशान हैं, महिलाएँ परेशान हैं। मणिपुर की दशा देख ही रहे हैं, हरियाणा, नूह और मेवात का
अब तो ठीक हो गई है मणिपुर की दशा।
<coughs> डेली की डेली ये घटना कर रही है। आज इंटरनेट तीन चार पाँच महीने से आप चल रहा, तो दशा वहाँ की जब खराब है और देश के प्रधानमंत्री भयभीत हैं जनसभाओं में। अब तो MODI जी अपना नाम हटा कर कहे कमल ही निशान रहेगा, कमल के नाम पर ही वोट मांगना है, MODI का कोई अस्तित्व नहीं है। अब अभी तो नौ साल हुआ भारत को आज़ाद हुए, हम लोग नौ साल के नाबालिग बच्चे हैं। ये हाँ भाई, नौ साल में ही एम्स बना है, आईआईटी बनी है, भाखड़ा नंगल बांध बना है, तमाम रेलवे स्टेशन बने हैं, तमाम जो है हुआ नौ साल, हम लोग नाबालिग है ना।
नौ साल हुआ है। अच्छा।
अब इनके पास कोई मुद्दा नहीं है। आखिरी में ये मुद्दा लाएंगे मंदिर मस्जिद और हिंदू मुसलमान, भारत पाकिस्तान, इसके अलावा इनके पास कोई मुद्दा नहीं है।
कहाँ कर रहे हैं वो हिंदू मुसलमान? सब सही तो चल रहा है, फिर भी आप कह रहे हैं हिंदू मुसलमान कर रहे हैं। वहीं आप वहीं देख लीजिए बिहार में जाति, आप ही के CONGRESS पार्टी ने जातीय जनगणना नहीं करा दी है।
तो जाति जनगणना कराया है तो कोई अपराध काम किया है क्या? ये तो पता चलना चाहिए कि किस जात के लोग किस प्लेटफॉर्म पे है, कैसे जीवन यापन कर रहे हैं, कौन कौन से जात के लोग हैं, अपर कास्ट में कितने जो भुखमरी के शिकार हैं, कितने गरीबी रेखा के।
कराना ही है तो आर्थिक रूप से कराए ना, जातियों पे क्यों करा रहे हैं?
अच्छा ये बताइए, जब जाति जनगणना होगी तो पूरा डाटा कलेक्ट होगा, तो उसमें ये पता चलेगा ना कौन आर्थिक रूप से कमजोर है, कौन आर्थिक रूप से मजबूत है। हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री राजा बाबू तो ADANI अंबानी से आगे कुछ सोचते ही नहीं है, उनके अलावा तो और कुछ दिखाई नहीं देता है। वो धृतराष्ट्र की भूमिका में है अदा कर रहे हैं, तो उनको तो दुर्योधनों से प्यार है। तो ये है।
सर, जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि जो प्रधानमंत्री हैं वो ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ देख नहीं रहे हैं देश कितना आगे बढ़ रहा है। अब विदेशों में संबंध इतने अच्छे कर रहे हैं, जी ट्वेंटी के माध्यम से आप देख ही सकते हैं, जी ट्वेंटी में पहला जो है हमारे देश का प्रधानमंत्री बना है उसमें।
अच्छा ये चीज़ बताइए, इससे पहले भारत में कोई सम्मेलन नहीं हुआ था? 102 देश का उन्नीस सौ तिरासी में स्वर्गीय श्रीमती इंदिरा गांधी के नेतृत्व में गुट निरपेक्ष की पहली बार अध्यक्ष चुनी गई श्रीमती इंदिरा गांधी। और दुनिया इतिहास बनाती है। स्वर्गीय श्रीमती इंदिरा गांधी ने 16 दिसंबर 1971 को विश्व का भूगोल बना दिया, एक नए राष्ट्र को जन्म दिया, जिसका नाम पूर्वी पाकिस्तान से बदल करके बांग्लादेश किया गया। आज बांग्लादेश और भारत से मैच भी है, तो ये जान लीजिएगा। ये का बनाए पुलवामा, इनके सरकारों में कारगिल हुआ, इनके सरकारों में लॉकडाउन लगा, इनके सरकारों में कोरोना में लोग पैदल चल करके भूखों मर गए।
तो लॉकडाउन तो तो लॉकडाउन तो इसलिए लगाया था ना ताकि जनता की सुरक्षा के लिए ही तो लगाया था, आप ही लोगों के लिए लगाया था, आप लोग बीमार ना पड़े। आप कह रहे हैं उनकी सरकार में ये लगा है,
आप बताइए कितने लोगों के घर राशन पहुंचा, कितने लोग पैदल जाते जाते रास्ते में शहीद हो गए, आपको ये नहीं दिखाई दिया?
तो घर में रहे ना वो, उन्हीं की सुरक्षा के लिए बनाया है।
जहां से चले हैं घर में राशन खाने के नहीं तो या तो भूखों मरे या तो पैदल चल के मरे। आपको वो नहीं दिखाई दिया कितनी डेथ बॉडियां जो है गंगा में विसर्जित कर करवा दी गई हॉस्पिटल से। तो आपको यही सब दिखाई दे रहा है ना। तो ये कुल मिलाकर के हर मोर्चे पर, हर मुद्दे पर माननीय प्रधानमंत्री राजा बाबू की सरकार फेल है, जनता बहुत पीड़ित है।
आप कह रहे हैं वो फेल है, उन्होंने इतनी योजनाएं चलाई हैं, आयुष्मान योजना देख लीजिए, आवास योजना देख लीजिए आप।
दो ही तीन मोबाइल पर नंबर से करोड़ के करोड़ों घोटाले हो गए। आज जिस कैग ने घोटाले का उजागर किया है, जानती हैं, इनका जो आयुष्मान घोटाला है, आ एक भारत माला है, दोनों में तो कैग ने आईना दिखाया और उन ईमानदार अफसरों को रातों रात तबादला कर दिया गया। बड़े राजा हरिश्चंद्र की छठी औलाद थे, ईमानदार थे, तो ईमानदार अफसरों से डर भय कैसा? आप बता दीजिए कि इनका एक तथाकथित पागल, जूताखोर, लतखोर महंत एक अपने आप को बनता है, स्वयंभू कमांडर राजू दसवा अयोध्या में मारने के लिए 25 करोड़ रुपया का इनाम घोषित करता है और वो उसके खिलाफ ईडी और सीबीआई और पुलिस नहीं कोई कार्रवाई करती है। यहाँ तो कोई विरोध करता है तो उसको पुलिस बहादुरों के माफिक पकड़ने चली जाती है। पांच पांच ब्राह्मणों की हत्या हो गई, उस पर राजा बाबू और उत्तर प्रदेश की सरकार मौन व्रत धारण कर ली। डॉक्टर घनश्याम तिवारी के सुल्तानपुर में भाजपाई कार्यकर्ताओं द्वारा ग्रिल मशीन से खोद खोद करके ग्रिल करके हत्या कर दी गई, उस पे मौन व्रत धारण कर लिया। तो आप बताइए, उत्तर प्रदेश में जंगल राज है, यहाँ पे जंगल राज का नमूना देखी है हरियाणा में, आप मणिपुर देख ही रही हैं, तो कुछ बचा है, इज्जत आबरू बची है? क्या चाहती हैं कि 2024 में कप वो जो केले का पत्ता लपेट करके अब वही लाला वही लाला करते हुए घूमे?
आपने वह सर, जिस तरीके से आप ऐसे बोल रहे हैं MODI जी के बारे में, वहीं अगर आप देखें तो MODI जी ने राम मंदिर नहीं बनवाया है, उसका उद्घाटन करने जा रहे हैं वो।
राम मंदिर से रोज़गार मिलेगा, राम मंदिर के आगे भिखारी मिलते हैं।
राम राज्य स्थापित कर रहे हैं वो।
हाँ हाँ वो तो दिखाई दे रहा, मणिपुर में दिखाई दे रहा है, जिनका चीरहरण हमको मंदिर और मस्जिद से कुछ लेना देना नहीं है।
आपको नहीं चाहिए मंदिर?
हमको चाहिए फैक्ट्री चाहिए, हॉस्पिटल चाहिए, स्कूल चाहिए, सड़कें चाहिए, ये सब चाहिए। और ADANI अंबानी का विकास नहीं चाहिए, आम जनता का विकास चाहिए। हमारे बेरोजगार नौजवानों को रोज़गार मिले। अग्निवीर नहीं बनना है किसी को। अमृतपाल सिंह,
तो कह रहे हैं ना आत्मनिर्भर बनो, खुद काम करो, पकौड़े तलो।
क्या करें क्या करें? अच्छा पकौड़े तलना रोज़गार है। आप एमबीबीएस करके एम टेक करके पकौड़े तलेंगी, जूता पॉलिश करेंगी। आप पत्रकार लेकर के, कैमरा लेके घूम रही हैं, पढ़ लिख करके जाइए ना, चूल्हा चौकी कीजिए, किसने रोका है आपको?
तो नए नए उपाय दे रहे हैं आपको, आत्मनिर्भर नहीं बनना है, चाय बनाने के लिए बोल रहे हैं।
क्या क्या उपाय दे रहे हैं, क्या? हाँ तो उनके पिताजी चाय बेचते थे, क्या पूरा हिंदुस्तान चाय बेचे तो खरीदने वाला भी तो कोई चाहिए।
एक गरीब का एक गरीब का बेटा जो है नेता बन गया है, तो आपको बड़ी दिक्कतें हो रही हैं उससे।
यहाँ तो घर फूंक तमाशा, एक विप्र देवता, देश के प्रथम प्रधानमंत्री, आधुनिक भारत के निर्माता पंडित जवाहरलाल ने तो अपना घर में और दुआर और सब कुछ संपत्ति भारत सरकार को दान कर दी। ये उनकी सोच है कि एक गरीब का बेटा पीएम हुआ, नहीं तो बधुआ मजदूरा के तौर पे काम करते थे। ये उनकी देन है पंडित नेहरू की।
बहुत बहुत शुक्रिया। जिस तरीके से आपने देखा, ये थे हमारे साथ CONGRESS पार्टी के समर्थक जो कह रहे हैं कि आप चाहे लिख के ले लीजिए 2024 में राहुल गांधी ही आएंगे। वहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो प्रधानमंत्री MODI जी भी काम कर रहे हैं, लेकिन ये उनसे सहमत नहीं हो पा रहे हैं। तो इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा। कैमरामैन आशीष के साथ मैं नूरजहां, JANHIT AWAZ.